हलो एव्रिवार, वेलकूम टू माई चैनल आज मैं आप लोग के सामने गनपती बापा का पुजा उसका तयारी और उसका मैंने किस तरह से सेलिब्रेशन किया उसका भीडियो आप लोग के सामने लेके आई हूँ यह जो सेलिब्रेशन है मेरा बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इस सेलिब्रेशन को किया है आसा करती हूँ आपको यह मेरा भीडियो पसंद आएगा और इस भीडियो से अगर कोई एक भी चीज आपको काम का हो तो मेरा यह भीडियो बनाना सफल हो जाएगा हर साल यह पूजा पंडित जी आकर करते हैं पर इस बार क्योंकि करोना के बज़े से पंडित जी घर पर नहीं आ पाये तो इस बज़े से घर पर मैंने पूजा किया है जो भी मैंने इतने साल पूजा में देखा है वही से सीख कर मैंने यह पूजा किया है अगर मेरा कोई भी भोल चुक हो जाए तो आप कॉमेंट पर लिख दिजेगा लेकिन मैंने पुजा बहुत सिंपल तरीके से किया है पर बहुत ही स्रद्धा मन से और बहुत ही भक्ती मन से किया है I hope आपको ये मेरी भीडियो पसंद आएगा और अगर मेरी ये भीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज एक लाइक से आर और कॉमेंट कर दिजेगा और अगर मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा तो पुजा के दिन सवेरे उठकर मेने घर का जो भी काम है उसको जल्दी से निप्टा कर नहा धोके मैं भगवान जी के मंदिल जो है भगवान जी का जो पुजा रूम होता है उसको मैं साप सफाई कर रहे हूँ और पुजा के लिए जो जो सामान के जरुत है वहाँ पर मैंने साइड में कुछ सामान लगके रखा है और जो भी पुजा भगवान जी के पुजा के लिए बरतन जरुत होता है उस बरतन को मैंने खुब अच्छे से माज के उसको रख दिया है भगवान जी का रूम अच्छे से सापसपाई हो जाए उसके बाद और जो बाकी सामान है मैं उसको लाके रख दूंगी यहाँ पर मैंने घर का मुख्या द्वार जो होता है उसके सामने रंगोली बना रही हूँ हर पुजा या कोई भी त्याहर होता है तो मुझे घर के सामने रंगोली बनाना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि पुजा में मेरा बहुत सारा काम था तो इस बज़े से यहाँ पर मैं बहुत एक सिंपल सा रंगोली बना रही हूँ जो की जटपड बन जाए और सुंदर भी दिखे और ज्यादा टाइम भी ना लगे तो यहाँ पर मैंने 10 से 15 मिनिट के अंदर द्वार के दोनों साइट का रंगोली यहाँ पर मैंने बनाया है और रंगोली सिंपल भी है और सुंदर भी है तो यहाँ पर मैंने इस तरह से रंगली बना लिया है यहाँ पर मेरे हजबिट और मेरे पेटा बेलून फुला रहे है बीच में जो लेटका है वो हमारा पोडोस का लेटका है वो साइमन के साथ आकर अक्सर खेलता है तो वो भी यहाँ पर बेटके उन लोग के साथ बेलून फुलाने में मदद कर रहा है कोई भी पूजा हो या कोई खास त्याहर हो घर का अगर डेकोरेशन ना हो तो अच्छा नहीं लगता है तो ये लोग यहाँ पर बेलून फुला रहे हैं पुजा के दिन डेकोरेशन करने के लिए और साथ में बहुत मस्ती भी साइओन कर रहा है यहाँ heat parecer यहाँ पर बेलून फुला रहे हैं गर का मुख्य द्वार में भी उन्होंने थोड़ा से डेकरेसिन किया है क्योंकि करोना के बज़े से हम लोग ने ज्यादा सौपिंग ने ही किया जो भी थोड़ा बहुत हम से हो पाया हमने सौपिंग किया और उसी हिसाब से हमने यहाँ पर डेकरेसिन किया है आई हो आपको पुल लाएगा और अब मैं आगे हूं कि चिन में मुझे पुपान जी के लिए प्रसाद बनाना है और प्रसाद में मैं तील कलर भी यहाँ पर बनाऊंगी और बत्धी बनाऊंगी ग्यास पर मैंने एक ड़ाई ले लिया है और उसमें में लिया है आधा किलो अब इसके जगा नौर्माल वाला कुण भी ले सकते हैं और यहां पर मैंने आट किया है एक कप सफेद बालाट जो चीनी होता है उसको लिया है इसका फिल्पी मैंने नहीं कर पाया अब इन सारे चीजों को मैंने दो चमस पानी डाल कर यहां पर बच्चे से पिखला लेना ह इसको हमको low flame पर करना है और कुछ time पकाने के बाद जो है हमारा कुछ इस तरह से दिखने लगएगा तुछ time पर हमको एक पटोरी में थोड़ा सा पानी लेना है और पानी के अंदर उनको कुछ drop डालना है और उसके बाद जब ये इस तरह से हो जाए तो इसका मतलब ये binding हो ज अब ये खुब अच्छे से mix हो जाएगा गुड़ के साथ तिल तब हमको gas का flame को off कर देना है नहीं तो हम इसको ज्यादा time पकाएंगे तो ये सक्थ हो जाएगा इस stage पर हमको gas को off कर देना है और इसको एक plate में हम निकाल लेंगे यहां पर मैंने plate को अच्छे से grease कर लिया है और उसके ऊपर सारा mystery को डाल देना है और उसको एक spatula के मदद से मैंने खुब अच्छे से इसको set कर लिया है उसको ठ़ड़ा से हमको domma darda के set करना होगा तब जगे ये खुब अच्छे से set हो पाएगा अब यह अच्छे से set हो गया है अब जब ये गरम गरम ही है तब हमको कट कर लेना है आपको जिस तरह से भी सेप पसंद हो आप उस तरह से कट कर सकते हैं मैंने यहां पर इस तरह से कट कर लिया है जब यह अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे और यहां पर मैं कुछ लड़ू भी बना लूँगे काकी ओड़ी समय भगवा उसको हलका सा गरम कर लिजेगा तो यह लड़ू बनाने के लिए फूरा फिर से तयार हो जाएगा तो यहां पर मैंने लड़ू और बर्फी बना लिया है और पूजा के लिए जो भी सामन की जरुद है यहां पर मैंने हर चीज का तेयारी कर लिया है आप यहां पर देख सकत मैंने फूल, फ्रूट्स, नारियल, दूब, बेर का पत्ता, धागा और पंचामरित के लिए जो भी सामन की जरू थे, कुछ ड्राइफूर्स, सारे चीज ले लिया है, यहां थोड़ा सा मैंने रंगोली भी बना लिया है, और भगवान जी का आर्तिका थली तयार किया है, खड़ा सा बेलून का भी डेकरेशन क्या हुआ है, तो इस तरह से मैंने पूजा रूम का सारा तयारी कर लिया है, अब मैं जाओंगी खुद तयार होने के लिए, मैं साड़ी पेहन के खुब अच्छे से तयार होके फिर भगवान जी का पूजा सुरू करूंगी, काकि पू जारूम में आ गई हूँ, और यहां पर मैंने सबसे पहले दिया को लगाया है, क्योंकि बोला जाता है कोई भी पूजा सुरू करने से पहले सबसे पहले दिया को लगाया जाता है, तो भगवान जी को मैंने समारन करके यहां पर दिया लगाया है, और यहां पर और दिया भ तो हम बाहर से मुर्ती लेके आते हैं, लेकिन इस बार पंडित जी नहीं आ रहे हैं, तो इस बज़े से घर में जो मेरे एक चांदी का गनपती थे, मैं उनका पुझा कर रही हूँ, तो यहां पर मैं मुख्य द्वार पर दो दिया रख रहे हूँ, मैंने दोनों द्वार के सा और यहां पर मैंने एक चोटा सा कलस रखा है, जिसके उपर मैंने फूल रखा है, मैं रोज पुझा करने से पहले घर के मुख्य द्वार के सामने यह चोटा सा कलस रखती हूँ, फिर पुझा करती हूँ, कोई भी खास पुझा होता है, तो मुझे घर का मुख्य द्वार को और साथ में यहां पर मैंने सिंदूर, दू, फूल यह सो भगवान जी के पस चड़ाया है और एक सूपारी और पैसा लेके उसको माथे पेर में लगा के अपना मनुस का मना बोलके यहां पर में एक तंबा का पात्री बोलते है जो उसके उपर रखके उसको भगवान जी के पास में रख दिया है और उसमें थोड़ा सा जल चड़ाया है और उसके उपर सिंदूर, फूल और चावल भी लखा है और उसको हाथ में लेके हम संकल्प करेंगे और यहां पर मैं भगवान जी का एक बंदना गा रही हूँ यहां पर मुझे इस तरह से जितना भी गनपति का बंदना आता है मैंने सारे बंदना यहां पर भगवान जी के पास गाया है और यहां पर मैंने प्रशाद के लिए कुछ फूर्टस काटकर रखा है उसको हम प्रशाद लगाएंगे और साथ में हमारा यहाँ जो भी बच्चे पढ़ाई लिखाई करते हैं उनका बुक्स भगवान गनेस के पास पुजा करने का विधी है तो मैं यहाँ पर एक बुक को पुजा कर रहे हूँ मेरा बेटा का यह बुक है उसको पुजा कर ले रहे हूँ मैं इस तरह से यहाँ पर मैं बुक के साथ साथ भगवान जी का भी थोड़ा सा पुजा कर ले रहे हूँ और अब हम तीनों हाथ में तंबा पात्र लेकर एक साथ संकल्प कर रहे हैं और संकल्पा पानी मैंने यहाँ पर थोड़ा सा घट के उपर और भगवान के उपर दिया है अब मैं नारियल फोड़ रही हूँ नारियल फोड़ के उसका पानी चारो तरब दे रही हूँ अब हम तीनों यहाँ पर भगवान जी के पास प्रोस्पन जली दे रहे हैं उसके बाद मैं यहाँ पर भगवान जी का और एक बंदना गा कर भगवान जी के पास जोना दानी पे जोना दे रहे हैं अब हम तीनों मिलकर भगवान जी का बंदना गा रहे हैं और इस तरह से हम भगवान जी को प्रणाम करके अपना पूजा यहां पर संपन किया अब पूजा खतम करने के बाद में नीचे आगे हूं जिस ख्लाट पर हम लोग रहते हैं वहां नीचे वाले जो भावी रहते हैं उनके यहां हमारा लंच था और उन्होंने लंच में कई सारा सबजी डाल यहां पर बनाया है जो कि बहुत सारे सिंपल सा रेसिपी उन्होंने बनाया है का कि बरत के बाद ज्यादा रीच खाना पसंद नहीं आता है तो उन्होंने बहुत ही सिंपल और टेश्टी खाना यहां पर बनाया है तो हम दोनों यहाँ पर डाइनिंग टेबुल के उपर प्लेट में खाना सर्थ कर रहे हैं हम लोगों अक्सर इस तरह से मिल जूल के काफी टाइम इस तरह से खाना खाना पसंद करते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है इस तरह से सब लोग के साथ मिल जूल के बेट के ठाना खाने के लिए और पूजा हो तो और भी अच्छा लगता है भावी ने पूरा खाना उनकी मेड के मदद से बनाया है और मैं बोली थे उनको हम हेल्फ करूँगी लेकिन मेरा पूजा के लिए काफी टाइम निकल गया तो इस वज़े से मैं नीचे उनको हेल्फ करने के लिए नहीं आपाई अब मैं सर्फ करने में उनका हेल्फ कर रही हूँ अब साइमोन यहाँ पर बेट के अपनी पापा और एक भाई और उंकल लोग के साथ अपना मील एंजोई कर रहा है पहले जेंट्स لوकों का खांणा हो जाएगा तो फिर हम लोग भी बेट के खाएंगे अब हम लुग में भी यहाँ पर खाना खाने के लिए बेट गये हैं और हम लोग सोब बहुत ही आच्छी से बात करके, बहुत ही ज़ादा एंजोई करके यहाँ पर अपना में एंजोई कर रहे हैं और मुझे इस तरह से बहुत अच्छा लगता है सबके साथ बेट के खाने में इस तरह से एक बहुत ही सिंपल पुजा सेलिबरेशन मेरा था I hope आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक सेयर और कमेट कर दिजेगा और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बाई बाई लब यू ओल